जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। मित्रों आज हम चर्चा करने वाले हैं मकर राशि के वार्षिक राशिफल के बारे में, साल 2023 के बारे में डिटेल में चर्चा करने वाले हैं कि मकर राशि की पॉइंट टू पॉइंट बताने वाले कैसी रहेगी धन की स्थिति, स्वास्थ्य की स्थिति, परिवार की स्थिति, प्रेम की स्थिति, पति पत्नी की स्थिति, संतान की स्थिति, छोटी संतान की स्थिति, बड़ी संतान की स्थिति, नौकरी करने वालों की स्थिति, स्टूडेंट की स्थिति, व्यापारियों की स्थिति, इसके बारे में इस कार्यक्रम में अब बात होगी डिटेल में और आपको समझाने का मेरा प्रयास रहेगा। सबसे पहले हम स्वास्थ्य के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो पूरे साल की जो वार्षिक कुंडली बन रही है उसके अनुसार वार्षिक कुंडली में देखा जाए तो मालव्य योग और शश योग 2023 में बन रहा है, यानी 2023 मकर राशि के स्वास्थ्य के लिए तो अच्छा रहेगा ही रहेगा, प्लस शुक्र जो लगन में बैठे हैं, मालव्य योग जो बना रहे हैं, आपके लुक में भी परिवर्तन आ जाएगा, आप बड़े अट्रैक्टिव लगने वाले हैं आ, साल 2023 में। जो आप अपने अंदर लुक में फेरबदल करेंगे वो आपको की सुंदरता में चार चांद कर देगा। कुछ लोग दाढ़ी बढ़ाने वाले हैं या दाढ़ी को कलर कराने वाले हैं, बाल को कलर कराने वाले हैं, बहुत सारे फैशन होते हैं, लेकिन कुल मिला के ये कि उससे आपकी सुंदरता, आपके आकर्षण में वृद्धि ही होगी, यानी कि बहुत लोग आपकी तारीफ करेंगे। साथ ही साथ साल 2023 में आप बड़े मजाके होने वाले हैं और बड़े खुश, अंदर से खुश रहने वाले हैं, यानी कि साल 2023 थोड़ा सा आपके लिए एंजॉयमेंट वाला भी रहेगा और हैप्पीनेस वाला भी रहेगा। अंदर से ये चाहे कितनी मुसीबत आपके साथ क्यों ना हो, अंदर से आप खुश रहेंगे। साथ ही साथ देखा जाए साल 2023 में अगर देखा जाए आपकी जो ख्याति है वो दूर दूर तक फैलेगी। यदि आप कोई सोशल मीडिया का काम करते हैं, पब्लिसिटी का काम करते हैं, तो हो सकता है आपकी वीडियो भी वायरल हो जाए या आप फेमस हो जाए, ऐसा भी योग नजर आ रहा है। साल 2023 में अगर आप कला फील्ड में हैं तो कहीं ना कहीं दुनिया आपको सलाम ठोकने वाली है, तो क्योंकि शुक्र जो है मालव्य योग बना रहा है और कला से संबंधित नृत्य, संगीत या शास्त्रीय कला से संबंधित आप रिलेटेड है, अभिनय से रिलेटेड है, कोई भी कला से रिलेटेड है, तो ये साल आपके लिए बहुत लाभकारी है। अब बात कर लेते हैं धन भाव की। तो मकर राशि का धन भाव के बारे में बात करें तो वार्षिक कुंडली में शश योग बन रहा है, यानी कि साल 2023 धन का भाग्योदय वाला साल रहेगा। यानी कि भाग्योदय वाला मतलब भाग्योदय के कारण आपको साल 2023 में खूब धन कमाने के अवसर प्राप्त होंगे। रुका हुआ धन मकर राशि वालों को मिलेगा। साथ ही साथ कोई ऐसी बड़ी डील आपको मिल सकती है जिसमें आप खूब धन कमाएं। साथ ही साथ आप जो इन्वेस्टमेंट करेंगे वो भी आपको लाभ देगी। साथ ही साथ आपका वाहन खरीदने का भी साल 2023 में योग बन रहा है। साथ ही साथ देखा जाए तो साल 2023 के अंदर मकर राशि वाले खूब धन कमाने तो वाले हैं, इन्वेस्टमेंट भी फायदा देगा, साथ ही साथ अपने पे खर्च करने वाले भी हैं, ये बड़ी बात है। यानी साल 2023 में यात्राओं पे आप बहुत पैसा खर्च करेंगे या एंजॉयमेंट में आप बहुत पैसा खर्च करेंगे, अपने ऊपर आप पैसा खर्च करने वाले हैं। इसी प्रकार से पारिवारिक स्थिति के बारे में बात करें तो यहाँ थोड़ा चिंता का विषय है। यहाँ पर क्या है, ग्रहण योग बना है तो साल 2023 में माता-पिता का स्वास्थ्य थोड़ा गड़बड़ रह सकता है, उनका कोई ट्रीटमेंट, कोई इलाज कराने की आवश्यकता पड़ सकती है, ऐसा योग बन रहा है। साल 2023 में कभी भी आप यदि ज़मीन का सौदा करते हैं, बेचते हैं, खरीदते हैं, तो थोड़ा सा आप अच्छी तरह से जांच परख लें कि जिस व्यक्ति को आप सौदा दे रहे हैं या खरीद रहे हैं वो ठीक है या नहीं है, कागजी कार्रवाई पूरी करें, नहीं तो आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। काम तो आपका हो जाएगा लेकिन थोड़ा परेशान वो व्यक्ति कर सकता है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वाले उनकी जिनकी छोटी या बड़ी संतान है। यदि आप मकर राशि वाले हैं और आप कुंवारे हैं या आपकी संतान नहीं तो आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं। तो संतान के बारे में बात करें तो वर्षेश कुंडली में यहाँ पर मालव्य योग बना हुआ है, यानी साल 2023 में चाहे आपकी छोटी संतान हो चाहे बड़ी संतान हो, दोनों के लिए ये सफलतादायक वर्ष रहेगा। साल 2023 में बड़ी संतान के करियर से रिलेटेड कोई ना कोई खुशखबरी आपको प्राप्त होगी, कोई रुका हुआ काम उनका बन जाएगा, करियर की बाधा समाप्त होते हुए दिखेगी। साथ ही साथ देखा जाए संतान के पर्सनल काम भी शुभ होंगे, चाहे बड़ी संतान है, 17 प्लस 18 प्लस संतान है, उनका विदेश का नहीं हो रहा, कहीं पर इंस्टीट्यूट में अच्छी जगह पे एडमिशन नहीं हो रहा, अच्छी जॉब नहीं लग पा रही है, या कहीं ना कहीं कोई भी बाधा है, या आपकी संतान 30 साल की है उनकी शादी का योग नहीं हो रहा, तो कहीं ना कहीं उनके पर्सनल काम और प्रोफेशनल काम साल 2023 में बन जाएंगे। कारण क्या है, मालव्य योग बना हुआ है, इस कारण, कारण से। साथ ही साथ बड़ी संतान को वाहन का लाभ भी होगा, यानी वाहन खरीदने वाले हैं। सो और छोटी संतान के लिए देखा जाए तो बहुत ही लाभकारी है, वहां पर कोई टेंशन नहीं। कुल मिलाकर देखा जाए तो मकर राशि का चाहे बड़ी संतान हो छोटी संतान हो, साल 2023 सबके काम बनाने वाला रहेगा। अब बात कर लेते हैं नौकरी की। नौकरी से मैं बात करने से पहले मैं बताना चाहता हूं कि कुछ मकर राशि वाले ये कमेंट करते हैं कि हमारी मकर राशि है लेकिन हम पे कुछ सूट ही नहीं करता है, यानी कि यूट्यूब में बताई गई भविष्यवाणी या फेसबुक में बताई गई, टीवी में बताई गई भविष्यवाणियाँ सब फेक होती हैं, क्योंकि हम पे सूट ही नहीं करता। महाराज पहले ये तो देख लो कि आपकी राशि वाकई में मकर है कि नहीं है। हो सकता है आपको पता ही नहीं है कि आपकी राशि मकर है। बहुत बार क्या होता है कि आप लोग क्या करते हैं, नाम के अकॉर्डिंग मकर राशि मान बैठते हैं, ये गलत प्रोसीजर है। बहुत से लोग अखबार में आए गए कॉलम होते हैं, उसमें सन साइन के हिसाब से मकर राशि लिखी होती है, उसको मान बैठते हैं, वो भी गलत है। आप कैसे, आपको कैसा पता चलेगा, क्या माध्यम है कि आपको पता चलेगा कि आपकी वाकई में मकर राशि है? तो इसका भी समाधान है। ये जो आप फेसबुक में ये कार्यक्रम देख रहे हैं या यूट्यूब में देख रहे हैं, तो डिस्क्रिप्शन पे मकर राशि का मैंने लिंक दे रखा है, उस वीडियो को आप पूरी देखिएगा। उस वीडियो में मकर राशि के मैंने करेक्टरिस्टिक स्टिक बता रखे हैं, उनके व्यक्तित्व के बारे में बताया बताया हुआ है, उनके गुण और अवगुण के बारे में बताया गया है, मकर राशि के जीवन में क्या घटनाएं चलती है उसके बारे में मैंने पूरे डिटेल में वीडियो बना रखी है, पूरी देखिएगा तब समझ में आएगा। यदि उस वीडियो को, को सुनने के बाद, देखने के बाद आप पे 60-70% भी सूट करता है तो 100% आपकी मकर राशि है। जो मेरे द्वारा बताई गई ये जो मकर राशि की भविष्यवाणी है वो आप पे सटीक बैठेगी। और अगर आप पे बिल्कुल भी सटीक नहीं बैठता है या कम सटीक बैठता है तो मान के चलिए आपकी मकर राशि नहीं है, या तो आपकी कुंभ राशि है या धनु राशि है, आप गलत ही राशि देख रहे हैं। तो इसलिए आपको ये जानकारी जरूरी होनी चाहिए कि आपकी मकर राशि है या नहीं है। चलिए अब बात करते हैं मकर राशि वाले जितने भी जातक हैं उनके नौकरी के बारे में। जो नौकरी करते हैं उनके लिए ये साल 2023 कैसा रहेगा। तो वर्षेश कुंडली में बुध आदित्य योग बन रहा है और बुध आदित्य योग प्रोफेशनल लाइफ के लिए वेल एंड गुड योग होता है, यानी कि आपके पद प्रमोशन के योग नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ आपकी ऑफिस के अंदर ना आपकी पावर बढ़ जाएगी, क्योंकि बुध आदित्य योग यही करेगा। साथ ही साथ आपको विदेशों से भी ऑफर आएंगे या विदेश जाने के आपके योग बन जाएंगे। बॉस आपसे बड़ा मेहरबान होंगे, बॉस आप पे खुश रहेंगे। जो भी आपके उच्च अधिकारी है ना, वो आप पे अब मेहरबान साल 2023 में होने वाले हैं। साथ ही साथ ऑफिस से आपको कुछ सुख सुविधाएं या तो प्रोवाइड की जाएंगी, वाहन प्रोवाइड किया जाएगा, घर प्रोवाइड किया जाएगा या उनके लिए कुछ धन आपको दिया जाएगा। साथ ही साथ देखा जाए यदि आप सरकारी नौकरी में हैं तो आपके स्थान परिवर्तन के योग भी आ रहे हैं। साथ ही साथ देखा जाए आपको किसी रेपुटेटेड कंपनी द्वारा ऑफर भी प्राप्त हो सकता है, तो आपको ऐसा ऑफर प्राप्त होता है तो आप नौकरी चेंज भी कर सकते हैं। कुल मिला के नौकरी के लिए, प्रोफेशनल लाइफ के लिए साल 2023 मकर राशि के लिए बहुत लाभकारी रहेगा।
अब बात करते हैं स्टूडेंट के बारे में। तो स्टूडेंट के लिए बात करें तो साल 2023 लव एंड रिलेशनशिप में ग्रसित रहेगा, यानी कि जो भी स्टूडेंट हैं उनके लव एंड अफेयर के योग बन रहे हैं या नए मित्रता के योग बन रहे हैं। विद्या और करियर के लिए ये साल ठीक ठाक रहेगा और आपका वाहन का योग बनेगा। तो कुल मिला के ये साल अच्छा है। लव एंड रिलेशन पे ज़्यादा ध्यान देंगे तो कहीं ना कहीं शिक्षा पे थोड़ा आपका ध्यान कम रहेगा, लेकिन शिक्षा के लिए ये साल अच्छा है तो शिक्षा पे ज़्यादा ध्यान दें, याद रखिएगा। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वाले उनकी जिनका दाम्पत्य जीवन है, यानी मकर राशि के दाम्पत्य जीवन के लिए साल 2023 कैसा रहने वाला है। तो यहाँ पर वर्षेश कुंडली में ग्रहण योग बना है, यानी कि साल 2023 थोड़ा कठिनाई वाला रहेगा। अब वो कठिनाइयाँ क्या है ये याद रखिएगा। सबसे पहले हम लव कपल के बारे में बात कर लेते हैं, प्रेमी और प्रेमिकाओं के बारे में बात कर लेते हैं। साल 2023 देखा जाए रिलेशन में काफ़ी ज़्यादा कठिनाइयाँ रहेंगी, आपके पार्टनर से आपके मनमुटाव ज़्यादा रहेंगे और पार्टनर के घर में कोई ना कोई टेंशन रहेगी, जिस वजह से वो आपको ज़्यादा टाइम नहीं दे पाएंगे या आपको इग्नोर करेंगे, जिससे आपका रिलेशन बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगा, यानी कि रिलेशन में दिक्कत रहेगी साल 2023 में। अब बात कर लेते हैं पति पत्नी की। तो कहीं ना कहीं साल 2023 रिलेशन के लिए सामान्य ठीक ठाक रहेगा, लेकिन जो आपके पार्टनर है उनके माता पिता को स्वास्थ्य संबंधी परेशानी रहेगी, जिस कारण से आपका पार्टनर थोड़ा टेंशन में रहेगा, लेकिन आपके रिलेशन के लिए, पार्टनर के हेल्थ के लिए ये साल अच्छा है। हाँ, जो लव कपल है उनके लिए तो भाई ये साल परीक्षा लेने वाला है, तो थोड़ा अगर आपका प्यार सच्चा है तो कैसी भी परिस्थिति होगी टिकेगा ही टिकेगा, और प्यार अगर कमजोर है तो टिकने वाला नहीं 2023 में। अब बात कर लेते हैं उनकी जो मकर राशि वाले अपनी दुकान चलाते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, इंडस्ट्री चलाते हैं, उनका साल 2023 कैसा रहेगा। तो साल 2023 में वर्षेश कुंडली में मालव्य योग और शश योग, दो पंच महापुरुष में से दो योग एक्टिव है, यानी साल 2023 साढ़े साती के बावजूद भी आपके काम में ज़बरदस्त वृद्धि होगी, काम में ज़बरदस्त उठापटक होगी, बहुत ज़्यादा काम आपको मिलेगा, बहुत सारे ग्राहक आपके पास लौट के आएंगे, बहुत सारे छूटे हुए काम आपको मिल जाएंगे और कोई बड़ा व्यक्ति आपसे टकराएगा जो कि आपको बड़ा लाभ देने वाला है, यानी कोई व्यक्ति आपकी किस्मत बदलने वाला है और बंद काम भी आपका चलने लगेगा। तो कुल मिला के व्यापारियों के लिए, दुकानदार के लिए साल 2023 बहुत लाभकारी है। और साल 2023 में आप अपनी मार्केटिंग जरूर करें, मार्केटिंग करने से आपको और दुगना फायदा होगा। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।